नमस्कार, आपका स्वागत है ARCHANA IndianRecipes में। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ घर पे सिंपल मसालों से एकदम रेस्टोरेंट जैसा BhindiMasala बनाने की रेसिपी। ये 250 ग्राम भिंडी है, इसको मैं इस तरह से चीरा लगा दी हूँ। बड़े भिंडी को तीन और छोटे को दो लगा दी हूँ। जिनको भिंडी खाना पसंद नहीं वो भी खाना चालू कर देंगे। इसके साथ मैं ली हूँ प्याज है, शिमला मिर्च है, टमाटर है और एक प्याज बलून कट काट के ली हूँ और एक छोटा प्याज सिंपल कट लगा दी हूँ, बारीक कट लगा दी हूँ। और इस तरह से टमाटर को भी कट लगाई हूँ। इतना ही थोड़ा मसाला से इतना टेस्टी रेस्टोरेंट वाली भिंडी बन के तैयार होगी कि आप अंगुलियाँ चाटने पे मजबूर हो जाएँगी, इतनी अच्छी बन के तैयार होती है। जिनको भिंडी बिल्कुल भी नहीं पसंद है वो भी भिंडी खाना चालू कर देंगे, यकीन मानिए। इसके साथ मैं कढ़ाई में सरसों का तेल ली हूँ और उसी में जीरे का तड़का डाली हूँ। जीरा तड़क जाता है, जीरा अच्छे से तड़क जाती है तो उसी में भिंडी डाल के मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। देखिए भिंडी है एकदम ताज़ी भिंडी, एकदम ताज़ी फ्रेश है। ये खेत की भिंडी है, तुरंत ताज़ी है, बहुत जल्द बन के तैयार होती है। दस मिनट से बारह मिनट भी इसमें बिल्कुल भी नहीं लगता है। जो समय अगर सब्ज़ी काट काट के पहले से रखी है तो दम दस मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। फटाक से बनने वाली रेसिपी है। इसी के साथ हल्दी मैं हाफ चमचा से भी कम ली हूँ ताकि अच्छे से इसमें भी कोट हो जाए। और इसी के साथ मैं थोड़ी भून जाती है तो नमक भी डालूँगी ताकि इसमें नमक भी अंदर तक पेस जाए और हल्का सिज भी जाए। इसको मैं हाई टू मीडियम भून रही हूँ, उसको लो फ्लेम पर बिल्कुल भी ना भूंजे ताकि इसमें एक स्मोकी फ्लेवर होना चाहिए। थोड़ी भून जाती है तो इसको हाई फ्लेम फ्लेम पे हल्का सा कलर डाल दें, ये अच्छे से भून जाएगी। चूँकि ये ताज़ी तुरंत भून के इसको ढाँप के बिल्कुल भी ना भूंजे, नहीं तो ये सौगी हो जाएगी और चिटचटी लसलसी जो होती है वो हो जाएगी। इसको ओपन में ही भून भूनना है। ये भून गई है, मैं निकाल लेती हूँ। और इसी के साथ एक चमचा तेल मैं और ली हूँ। ये बहुत कम तेल से बन के तैयार होती है। और इसी में मैं शिमला मिर्च और प्याज जो कटी है इस तरह से चौकोर टुकड़ों में मैं इसको भी भून के निकाल दूँगी। इसको तेज़ आंच पे ही भूनना है ताकि इसमें भी एक स्मोकी फ्लेवर आए। क्योंकि इस रेस्टोरेंट वाली भिंडी बन रही है तो उसमें थोड़ा स्मोकी फ्लेवर होना बहुत ज़रूरी है। अपने हीट को, अपने गैस के टेम्परेचर को आप एडजस्ट कर सकते हैं, हाई टू लो आराम से हो जाएगी।
ये भी एक से दो मिनट में आराम से भूनती, भून जाती है ताकि इसको बहुत ज़्यादा सॉगी नहीं करना है, इसका क्रंच बना रहे उतना ही भूनना है और कलर अच्छे से आ जाए। ये भी भून के तैयार हो गई है। अगर आप मेरी वीडियो से ज़रा सा भी कनेक्ट कर पाते हैं ARCHANA HIDDEN RECIPE को आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। मेरे चैनल पे नए हैं तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक ज़रूर पहुँचे। चमचा तेल मैं और ली थी, उसमें जीरे का तड़का और जो छोटी सी प्याज कटी थी उसको मैं डाल दी हूँ। तड़के में एक जीरा और प्याज का मैं फ़ोरन डाली हूँ। ये अच्छे से प्याज भून गई, उसके बाद ही मैं, मैं नमक ऐड कर रही हूँ। प्याज को अच्छे से पिंक होना बहुत ज़रूरी है ताकि ताकि तभी इसमें टेस्ट डेवलप होगी। जिस तरह से बिरयानी वाली प्याज पिंक होती है उसी तरह से भूनना। इसी के साथ एक टमाटर, बड़े साइज़ का टमाटर, उसमें दो हरी मिर्च मैं कद्दूकस कर ली हूँ, चॉपर से ये कसा हुआ है। और इसी में अदरक लहसुन का पेस्ट एक चमचा, धनिया पाउडर हाफ चमचा, हाफ चमचा लाल मिर्च, हाफ चमचा हल्दी का पाउडर। बस ज़्यादा मसाला कुछ भी नहीं है, सिंपल मसाला जो रेगुलर मसाला घर में सबके पास ही होती है उसी मसालों से बन जाएगी। और इसी के साथ एक कटोरी पानी, ताकि मसाला जले नहीं। मैं टमाटर पहले डाली हूँ, उसके बाद ही मैं मसाला डाली थी ताकि मसाला जल ना जाए। सूखी मसाला तुरंत से जल जाती है, स्वाद बेहद ख़राब हो जाता है। और देखिए ये पाँच मिनट के लिए सिम पर ढक के छोड़ दी थी ताकि मसाला को भुनना बहुत ज़रूरी है, तभी टेस्ट डेवलप होगी। तो अच्छे से भून गई है, महक बहुत अच्छी आ रही है। दोस्तों इसमें जो थोड़े बहुत प्याज टमाटर खड़े से दिख रहे हैं, मैं उसको अच्छे से दबा दबा के मैश कर दे रही हूँ ताकि मुंह में कहीं भी कोई ऑब्स्टिकल ना आए खाने के वक्त, अच्छा नहीं लगता है कोई भी बड़ा टुकड़ा मुंह में आ जाए। और ये देखिए बहुत अच्छे से भून गई है मसाला। उसमें एक कप पानी मैं डाली थी ताकि अच्छे से भिंडी में कोट हो जाए मसाला, ऐसे सूखी सूखी सी ना रहे तो खाने में अच्छी लगती है। और इसी के साथ मैं एक टमाटर अलग से रख ली थी, उसका सीड निकाल के मैं इस तरह से काट दी हूँ। देखने से बहुत कलरफुल लगता है तो खाने में टेस्ट और भी बढ़ जाता है। और रेस्टोरेंट में ऐसे ही मिलती है तो खाने का मज़ा और भी अच्छा लगता है देखने से ही। और खाने में सचमुच में टेस्ट बहुत ही अच्छी लगती है इस तरह से भिंडी बनाने पे।
मेरे घर में ये सबको बेहद पसंद है तो मैं सोची कि मैं आप लोग के साथ ये रेसिपी शेयर करती हूँ। किस किस को इस तरह से भिंडी खाना पसंद है, मेरे कमेंट, मेरे चैनल पर ज़रूर कमेंट करें। और इसी के साथ मैं हाफ़ चमचा कसूरी मेथी, चूँकि रेस्टोरेंट वाली भिंडी बन रही है तो कसूरी मेथी से उसका फ्लेवर रेस्टोरेंट जैसी हो जाती है। और दो से तीन कटी हुई मिर्च, चूँकि मैं मिर्च डाली नहीं थी, एक मिर्च, दो मिर्च मैं टमाटर के साथ कस के डाली थी या दो तीन कटी हुई मैं बीच से चीरा लगा के नहीं डाली हूँ कि ज़्यादा तीता हो जाए। और मैं कश्मीरी मिर्च डाली थी कलर के लिए, थोड़ा सा तीखापन उसमें भी रहता है। और दो मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि इसमें सारा मसाला अंदर तक पेस्ट हो जाए। और थोड़ा सा भिंडी भी जो एटी परसेंट थी, हंड्रेड परसेंट तक पक जाए अच्छे से, खाने में कच्ची ना रहे। टेस्ट भी देखिए ऊपर से एकदम तेल सेपरेट हो गया, इसका मतलब बन के तैयार हो गई है। तेल ऊपर ऊपर आ गया है। दो मिनट के लिए मैं ढक के एकदम छोड़ दी थी। मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कितने लटपट से बन गए हैं, देखने से ही बहुत अच्छे लग रहे हैं और खा महक तो इतनी अच्छी आ रही है, बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ है। मैं एक दिखाती हूँ आपको कितना अच्छे से ये सिज गया है। देखिए बहुत ज़्यादा मत सिजाइए, ये ताज़ी भिंडी थी, दो मिनट में सिज के तैयार हो जाती है। भिंडी पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता और इसको बहुत ढाँप के भी नहीं पकाना है। इसी के साथ मैं थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल दी हूँ। आप चाहे तो जितना अधिक डालें अच्छा ही लगता है। मैं बहुत थोड़ी सी डाली हूँ और इसको भी मैं मिला दे रही हूँ ताकि इसमें धनिया पत्ती के फ्लेवर अच्छे से फील हो जाए। अब गैस को मैं बंद कर दी हूँ, ये डन हो चुका है। चलिए मैं सर्व करती हूँ। पाँच मिनट के लिए मैं रेस्ट करा दी थी सब्ज़ी को ताकि थोड़ी शांत हो जाए। एक भगोना ली हूँ छोटे साइज़ का, इसी में सर्व कर देती हूँ। कढ़ाई भी खाली हो जाएगी। आ इतनी भिंडी से ना चार से पाँच लोग आराम से खा सकते हैं, सफिशिएंट है चार से पाँच लोगों के लिए। अब बनने में दस मिनट का वक्त लगता है और इसको पूरी, पराठा, रोटी, चावल, दाल, चावल किसी के भी साथ खाया जा सकता है। ये बहुत मज़े की लगती है। आप ज़रूर ट्राई करें और कौन कौन ट्राई किए हैं तो ज़रूर कमेंट में लिखें भिंडी खाना किनको इस तरह से पसंद है। थोड़ी सी धनिया पत्ती से मैं गार्निश कर दी हूँ।
इसको मैं एक प्लेट में परोस देती हूँ अपने व्यूअर के लिए। देखिए, देखने से कितनी अच्छी लग रही है। साथ में खीरा, दो चार पीस कटी हुई। आज मैं इसको पराठे के साथ अपने व्यूअर को सर्व कर रही हूँ। साथ में हरी मिर्च से जायका और भी चटाकेदार हो जाएगी। अब इसको पूरी पराठा, नान, चावल, दाल किसी के साथ खाएँ, बहुत अच्छी लगती है। ये मेरे व्यूअर को अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों, मेरे मोटिव को हाई कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching.